प्रख्ट दान महादान होता है इसे जीवनदान के बराबर माना जाता है रक्तदान ना केवल अन्य व्यक्ति के जीवन को बचाता है बलकि ये रक्त देने वाले को भी हेल्दी बनाने में हेल्प करता है इसी कड़ी में आज Red Cross Society कुरुक्षित्र की ओड से DAV स्कूल पेहुवा में रक्तदान शिविर का आयोजन किया गया इस कारिकर में बतोर मुख्य अधिति, हर्याना राजय सूचन आयुक्त, भूपेंद्र धर्मानी और विशिष्ठ अधिति, अंडर ट्रेनिंग, आई-एस वैचाली सिंग ने शिरकत की जहां इसकूल पहुचने पर प्रिंसिपल, स्टाफ वा गड़माने विक्तियों ने उनका जोरदार स्वागत किया इस दोरान भूपेंद्र धर्मानी ने रक्तदाताओं को बैच लगा कर सम्मानित किया और कहा कि रक्तदान महादान है, इससे बड़ा कोई और दान नहीं है हम सब को समय समय पर रक्तदान करते रहना चाहिए इससे हम दूसरे व्यक्ति की जान भी बचा सकते हैं देखिए बलड डोनेशन कैम्प जो है वो मुझे लगता है कि एक सबसे बड़ा तान है जिससे आप ना केवल किसी का जीवन बचाते हैं बलकि एक ऐसी धारना को भी खतम करते हैं जो लोगों में फैली हुई है कि बलड जो है वो एक ऐसी चीज़ है जो सब के अंदर सिमिलर है जो एक विवाद चला हुआ है समाज के अंदर अलग अलग तरेंगा जो हमारी संस्कृती है हमारे देश की संस्कृती है उसमें जो एक आपस में समाज में विखराव होता जा रहा है जो एक शुरुआत हुई थी उस बिखराव को खतम करने में भी बलड डोनेशन जो है बहुत बड़ा योगदान दे सकता है अगर इसकी बारीकी को बच्चों तक और अध्याकवक बर्ग जो है सुभाज के विविन बर्गों में पहुँचा है जो बलड है वो नाकेवल सबका सिमिलर है बलके अगर आपने किसी को डोनेट किया है तो यह ऐसा गुप्ट दान है जिसका पता ही नहीं कि आपके दान से किसका जीवन बचा है और इसके लिए बच्चों को पर्मोट करना चाहिए बलड डोनेशन एक ऐसी चीज़ है जिसके दान के साथ आपके शरीर में भी सुस्थता आती है जो आपका जो बलड है वो रीक्रेट होता है एक निश्चिस समय के अंदर और वो एक नए बलड के साथ आपके शरीर के अं करता है वहीं कारिकरम में अंडर ट्रेनिंग आई एस वैशाली सिंग ने रक्तदाताओं को प्रशस्ती पत्र भीट किये और कहा कि रक्तदान के लिए सभी को बढ़ चड़ कर आगे आना चाहिए रक्तदान करने से आत्मा संतुष्ठ प्राप्त होती है और शरीर में भी न प्रभारी अक्षय नंदा सहित कई गणमाने व्यक्ति मौजुद रहे खुरुक्षेत्र से रणदिप्रोर पंजाब केशरी टीवी